हे गाईज कैसे आप सब आसा करते हैं आप लोग अच्छी होई गाईज आज आप लोगों के वीच लेकर आए है कानेटिक ग्रीन फ्लैक्स एलेक्ट्र की स्कूटर जो की एक बजट सेगमेंट की एलेक्ट्र की स्कूटर होने वाली है तो गैज इस वीडियो में इसकी फूल डिटेल मिलने वाली है तो चैनल पने है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बिल आइकन प्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो गाईज जैसा कि आप इस स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे जो एलेक्टर की स्कूटर है आपको एरो डाइनमिक लुक में मिलने वाली अगर लाइटिंग की बात करे गाईज तो ये एलेक्टर की स्कूटर फुली LED लाइट सेटप के साथ आती है इसके फ्रेंट में गाईज डिल टेलिस्कोपी सस्पेंसन देखने को मिलेगा रेयर में गाईज डिल स्पिरिंग सस्पेंसन दिया गया है टायर साइज की बात करेगा इस तो इसके फ्रेंट रेयर दोनों में आपको 12 इंचेज का टिवलेश टायर देखने को मिलेगा एलवाइविल के साथ यहीं पर अगर braking system की बात करेगा तो इसमें आपको दोनों पहियों में ही disc brake देखने को मिलेगा जो की काफी बेतर है इसके ground clearance की बात करेगा तो इसमें आपको 190 mm की ground clearance देखने को मिलेगा और गाईज इसकी load carrying capacity है 150 kg की तो गाईज यह तो बात हो गई look and design के बात करते हैं इसकी specification की इसके battery की और इसके motor की तो अगर battery की बात करेगा तो इसमें लीथे में का 42 AH का battery pack दिया गया है जिससे इसकी range हो जाती है 120 km की charging time की बात करेगा तो 0-100% charge होने में लगते हैं 4 hours इसके motor की बात करेगा तो इसमें VLDC hub motor का इस्तेमाल के आगा है जो की 1200 Watt का है जिससे इसकी top speed हो जाती है 72 km पर hour की warranty की बात करेगा तो motor पे आपको 2 years की warranty देखने को मिलेगा और battery पे आपको 60,000 या फिर 3 years की warranty देखने को मिलेगा अब अगर बात करेगा इसके feature की गाईज तो इसमें आपको digital instrument cluster देखने को मिलेगा इसके price की बात करेगा इस तो इसकी exorum price है 1,18,000 तो गैज इस वीडियो में सिर्फ इतना है वीडियो अगर अच्छी लेगी तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा बिल आइकन प्रेस कर दीजेगा ताकि आने वाली वीडियो